हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Allahabad high court R O A R O की वैकेंसी के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करेंगे नोटिफिकेशन कब रिलीज होगा, यहाँ पर कितने पोस्ट आने वाले हैं और एग्ज़ाम का syllabus क्या रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं, देखिए इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो वैकेंसी आने वाली है काफ़ी अच्छा पोस्ट है। यहाँ पर आर ओ आर ओ की वैकेंसी है। अब देखिए syllabus यहाँ पर हमने डिटेल से लिख दिया है कि बिल्कुल हैंड रिटन में। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए बात करते हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट समीक्षा अधिकारी भर्ती 2023। यहाँ पर दो पोस्ट, यहाँ पर तीन पोस्ट रहेंगे। तो पहला तो रहेगा आरओ का, दूसरा एआरओ का और तीसरा कंप्यूटर असिस्टेंट का पोस्ट रहेगा। इसके साथ तीन पोस्ट आएंगे। अब इसके नोटिफिकेशन की बात करें तो देखें, देखते हैं सबसे पहले नोटिफिकेशन कब आएगा। तो देखिए ज़्यादातर संभावना है यहाँ पर अगस्त के मिड में, ठीक है, अगस्त के मिड में आने की संभावना है। अगर अगस्त में वैकेंसी नहीं आती है तो सितंबर या अक्टूबर मंथ में पूरे पूरे चांसेस आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि एपीएस की वैकेंसी का मामला फंसा हुआ है, इसके वजह से इस वैकेंसी में डिले हो रहा है। अगर एपीएस इसके साथ नहीं आती है तो यह वैकेंसी आपको मिड अगस्त में देखने को मिल जाएगी। अगर एपीएस भी साथ में निकलती है वैकेंसी तो आपको सितंबर से अक्टूबर मंथ में यह वैकेंसी देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं यहाँ पर कि एलिजिबिलिटी क्या रहती है। तो इसमें सिर्फ जो है ग्रेजुएशन और ट्रिपल सी अनिवार्य है, यानी जिसके पास बैचलर डिग्री है और साथ ही साथ ट्रिपल सी है वह जो है आरओ के लिए एलिजिबल होगा। देखिए आरओ दो प्रकार के हैं, जैसे एक सचिवालय वाले आरओ आरओ होते हैं और एक इलाहाबाद हाई कोर्ट वाले। तो उसमें जो होता है प्री मेंस होता है, लेकिन इसमें प्री मेंस वगैरह नहीं होता है, इसमें मेंस नहीं होता है। अभी आगे बात करेंगे इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं। अब इसमें देखिए इंग्लिश टाइपिंग होती है, इसमें हिंदी टाइपिंग नहीं होती है। इलाहाबाद हाई कोर्ट में केवल इंग्लिश टाइपिंग होती है। 25 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं कुल कितने पद आने वाले हैं। तो कुल टोटल जो है 360 प्लस पद रहने वाले, 360 प्लस पद रहने वाले हैं Allahabad high court R O R O की वैकेंसी में। अब यहाँ पर किस पोस्ट में कितने पद हैं, तो आर ओ की बात करें समीक्षा अधिकारी के तो 210 प्लस पोस्ट रहेंगे और ए आर ओ की बात करें तो 120 रहेंगे और कंप्यूटर असिस्टेंट के लगभग 30 प्लस पोस्ट रहने वाले हैं, ठीक है। यानी सबसे ज़्यादा यहाँ पर अब की बार आर ओ की वैकेंसी देखने को मिलेगी, यानी समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी देखने को मिलेगी।
अब बात करते हैं ग्रेड पे की बात करें तो भाई रुतबे की जॉब है और अच्छा पेमेंट यहाँ पर मिलता है। कितना ग्रेड पे है? अड़तालीस सौ ग्रेड पे, ठीक है, अड़तालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी है। और अगर बात करें यहाँ पर डी ए, टी ए और जो एच आर ए होता है, हाउसिंग रेंट जो होता है, वो सब मिला के यहाँ पर सत्तर प्लस सैलरी बन जाती है, सत्तर के। देखिए यूट्यूब के लैंग्वेज में के का अर्थ क्या होता है? थाउजेंड होता है, ठीक है। तो यानी सत्तर के यानी लगभग आपके सत्तर हज़ार से ऊपर ही सैलरी यहाँ पर आर ओ में मिलती है। तो काफ़ी अच्छा पोस्ट है और सैलरी भी यहाँ पर अच्छी है। ए आर ओ की बात करें तो ए आर ओ का जो ग्रेड पे होता है छियालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी है। तो वही आप तीन चार हज़ार कम कर लेंगे, लगभग आपका छाछठ हज़ार लगभग बनता है सैलरी, ठीक है, छाछठ हज़ार सैलरी बनती है। तो यहाँ पर जो है तैयारी आप अच्छे से करिए। अब यहाँ पर देखिए syllabus के बारे में बात करते हैं। syllabus से यहाँ पर क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी, बिल्कुल यहाँ पर फुल एनालिसिस करके बनाया गया है। और पिछले एग्जाम में जो जहाँ जहाँ से क्वेश्चन बने हैं उसको मैंने फुल एनालिसिस किया है, तब जाके यह वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर syllabus में जो आर ओ का syllabus होता है इसमें दो पार्ट होते हैं, ठीक है। दो पार्ट में यह जो है एग्जाम होता है, होगा एक ही दिन में, लेकिन यहाँ पर दो पार्ट होते हैं, part one part two. Part first में आप से क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी, तो रीजनिंग, देखिए रीजनिंग जो है पच्चीस क्वेश्चन रहने वाले हैं। कंप्यूटर से यहाँ पर बाईस क्वेश्चन रहने वाले हैं और इंग्लिश के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे दस क्वेश्चन, हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन, हिस्ट्री, हिस्ट्री के आपके अट्ठारह क्वेश्चन, पॉलिटी के अट्ठारह क्वेश्चन। देखिए यह पिछले एग्जाम में इसी प्रकार से पूछा गया है। जियोग्राफी में पंद्रह क्वेश्चन या पंद्रह से सोलह क्वेश्चन हो सकता है, यहाँ पर जो है प्लस माइनस वन कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं एग्रीकल्चर, जो कृषि से रिलेटेड भी यहाँ पर कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं, तो लगभग चौदह पंद्रह क्वेश्चन कृषि से भी आता है। और यहाँ पर पॉपुलेशन जो जनसंख्या होता है, जनसंख्या से भी क्वेश्चन बनते हैं, तो यहाँ पर पिछली बार पंद्रह क्वेश्चन आए थे। साइंस का एवरेज भी काफ़ी अच्छा होता है, तो साइंस का एवरेज जो होता है सत्रह क्वेश्चन जो है साइंस से आते हैं। कितने क्वेश्चन? सत्रह क्वेश्चन साइंस से आते हैं। करंट अफेयर की बात करें तो करंट अफेयर से भी पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। और यूपी स्पेशल की बात करें तो यूपी स्पेशल भी पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, यानी पंद्रह से लेकर सत्रह क्वेश्चन यूपी स्पेशल से रहते हैं। और जो हाई कोर्ट से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन होते हैं वो भी पूछे जाते हैं, कुछ एक्ट वगैरह जो होता है, तो यानी टोटल मिलाकर आपके दो सौ प्रश्न हो जाते हैं, ठीक है। और इसके लिए जो टाइमिंग दिया जाता है, दो सौ प्रश्न के लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाता है। तीन घंटे का मतलब हो गया आपका तीन छः अट्ठारह, यानी एक सौ अस्सी मिनट में आपको दो सौ प्रश्न करते हो करने होते हैं, जो कि सफिशियंट है, इसमें टाइम का कोई इशू नहीं है।
अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट में यहाँ पर पूछा जाता है आपका टाइपिंग, जो 10 से 15 मिनट बाद आपका टाइपिंग स्टार्ट हो जाता है। जैसे आप इसको सबमिट करेंगे फर्स्ट पार्ट को तो 15 मिनट का लगभग आपको टाइप यहाँ पर टाइम दिया जाता है सेकंड पार्ट के लिए। तो यहाँ पर सेकंड पार्ट में आपको टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है आपका। तो यहाँ पर टाइमिंग कितना दिया जाता है, 20 मिनट का समय दिया जाता है और यहाँ पर आपको टाइप करना होता है 500 वर्ड को टाइप करना होता है, क्योंकि 25 वर्ड पर मिनट, तो 25 का मल्टीपल 20 से करेंगे तो आपका 500 आ जाएगा। यानी 20 मिनट में आपको 500 वर्ड टाइप करने होते हैं और यहाँ पर मिनिमम आपको 25 नंबर लाना ही लाना पड़ता है। अगर 25 नंबर आप अगर नहीं लाते हैं तो आप जो है बाहर हो जाएंगे और यहाँ पर आपकी कॉपी नहीं चेक होगी। यानी सबसे पहले आपको टाइपिंग पास करना ही होगा, तभी जाके यहाँ पर कितना भी अच्छा स्कोर कर लीजिए, 200 में आप 170 कर लीजिए, 180 कर लीजिए, कोई मतलब नहीं है, ये टाइपिंग में आपको पास होना अनिवार्य है। यानी अगर ओवरऑल बात करें तो 200 का फर्स्ट पार्ट हो गया और 50 का सेकंड पार्ट हो गया, यानी जो कट ऑफ बनता है ओवरऑल मिला के बनता है, यानी 250 पर ही कट ऑफ बनता है, ठीक है। अब बात करें निगेटिव मार्किंग की, निगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं होती है, यानी निगेटिव मार्किंग आपको यहाँ पर नहीं झेलना पड़ता है, यानी आपको 200 में 200 करके आना है बिल्कुल। अब बात करते हैं यहाँ पर देखिए जो मिनिमम हमने लिखा है मिनिमम 25.50, यानी आपको 25 नंबर लाना ही लाना है। अगर इससे न कम लाते हैं तो आप यहाँ पर आपकी कॉपी नहीं चेक होगी। तो भैया ये रहा syllabus, और एक बार अच्छे से देख लीजिए यहाँ पर syllabus. नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन-कौन सी बुक जो है सिलेक्टिव है हाई कोर्ट के लिए, एआरओ के लिए, और यहाँ पर बात करेंगे। और पिछली बार मेरा टाइपिंग में जो है 49.9 नंबर था, ठीक है, ठीक है। और टाइपिंग में कैसे अच्छा स्कोर करें इस पर भी नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। लेकिन जो अगला वीडियो आएगा उसमें जो है आपको सबसे पहले बताया जाएगा कि यहाँ पर कैसे तैयारी करनी है, ठीक है, क्योंकि सभी को syllabus पता होता है, लेकिन तैयारी कैसे की जाती है, किस बुक से करना बेहतर रहेगा, तो इसके विषय में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। देखिए यहाँ पर Allahabad high court R O R O के लिए मैं WhatsApp group का जो लिंक है, यहाँ और टेलीग्राम का लिंक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। वहाँ पर लिंक हमने क्रिएट कर रखा है, तो आप उस टेलीग्राम लिंक के साथ और WhatsApp group के साथ जुड़ जाइए, ताकि आपको सबसे पहले अपडेट मिलती रहे। और जो स्टडी मटेरियल वगैरह है, मैंने कैसे अच्छा स्कोर किया था, तो उसमें आपको स्टडी मटेरियल बिल्कुल 100% ऑथेंटिक दिया जाएगा, ठीक है, विदाउट पेड ग्रुप। तो आप टेलीग्राम लिंक और उसके बाद आप WhatsApp group join कर लीजिए, और चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा आज का वीडियो, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।